तो what's up guys, welcome to the channel. बात करते हैं सेल्सियस और इथीरियम के बारे में। दो तीन लोगों ने मेरे से क्वेश्चन पूछा, एज वेल एज मैं नोटिस कर रहा हूँ क्या चल रहा है। तो पहली बात तो सेल्सियस कॉइन की अगर परफॉर्मेंस की बात करें, आज चालीस परसेंट डाउन चल रहा था एंड अगर हम मंथ ऑन मंथ देखें तो काफ़ी ज़्यादा डाउन है। काफ़ी सारे लोगों को यहाँ पे टेंशन आ रहा है कि सेल्सियस का क्या होगा, क्या सेल्सियस का जो इवन जो स्टेकिंग प्रोग्राम है ईथ और एस टी ईथ का, जिसके ऊपर क्रिप्टो जार्गन ने बहुत ही अच्छा Twitter थ्रेड लिखा है, तो वो आप प्लीज़ चेकआउट करें। एंड वो Twitter थ्रेड में एक चीज़ है जिससे मैं थोड़ा सा डिसएग्री करता हूँ, उसकी मैं यहाँ पे बात करूँगा। तो क्या हो रहा है उसको लेके सब लोग थोड़ा टेंशन में हैं कि S T ETH, so basically क्या होता है, सेल्सियस जो है वो एक लेंडिंग प्लेटफॉर्म है, आप उस पर अपना कॉइन्स रखते हो। इनफैक्ट मैं खुद यूज़ करता हूँ सेल्सियस, तो वहाँ पे आप आपके वॉलेट में फंड्स रखते हो, आपको हर मंडे जो है इंटरेस्ट उसका मिलता रहता है विदाउट लॉकिंग योर फंड्स। तो एंड रिलेटिवली काफ़ी ज़्यादा सिक्योर है, बैक्ड अगर देखें इन्वेस्टर्स की बात करें तो दुनिया के टॉप इन्वेस्टर्स हैं, billions and billions of dollars इनके पास है। इन्होंने रिसेंटली 500 मिलियन डॉलर का भी जो एक राउंड निकाला था। Now with that being said, one of the big people जो इनके इन्वेस्टर्स में आता है वो आता है सैम बैंकमैन फ्रीड एंड एलामेडा वाले, राइट। सो ओवरऑल अगर वैसे देखा जाए तो सेल्सियस का जो एक्सपोजर है वो बहुत ही अच्छा है, फंड्स बहुत अच्छे हैं। फिर यहाँ पे चक्कर क्या चल रहा है, लोग क्यों टेंशन में हैं? सो फर्स्ट ऑफ ऑल क्या होता है, जब बेयर मार्केट्स में लूना जैसी एक चीज़ हो गई तो अब सबको ऑलरेडी सब लोगों का ध्यान है कि कहीं पे थोड़ी सी भी गड़बड़ हो रही है ना, वो चीज़ न्यूज़ में पहले आएगी कि लूना के साथ हो गया, इसके साथ भी हो सकता है, ध्यान रखना, राइट। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है बेयर मार्केट में छोटे छोटे जो गलतियां हैं, छोटे छोटे फ्लॉज हैं, वो सब प्रोजेक्ट्स के सामने आने लगते हैं। इस केस में ऐसा हो रहा है, इस केस में लोगों को ये लग रहा है बेसिकली कि देयर इज अ चांस कि सेल्सियस को अपना एस टी ईथ यहाँ पे बेचना पड़े एंड उनको जो बेचना पड़ेगा एस टी ईथ, उसका जो नंबर है वो बहुत ही ज़्यादा है। उससे यहाँ पे उनको ऐसा डर लग रहा है बिकॉज अगर उन्होंने वो एस टी ईथ नहीं बेचा तो यहाँ पे वो जो कोलैटरल है उसको मेंटेन नहीं कर पाएंगे, अपने फंड्स को मेंटेन नहीं कर पाएंगे, क्योंकि यहाँ पे ऐसा बोला जा रहा है कि एलामेडा रिसर्च जो है वो अपना इथीरियम वहाँ से निकाल रहा है एंड बहुत सारे लोग जो हैं वो अपना इथीरियम वहाँ से निकाल रहे हैं। एंड इस केस में ऐसा हो सकता है कि जो एस टी ईथ है वो यहाँ पे इथीरियम के प्राइस से डीपेग हो सकता है। अगर वो डीपेग हो गया तो ऐसा बोला जा रहा है कि उसके डर में बहुत सारे लोग अपना इथीरियम जो है निकालने लगेंगे। Now this is the situation जो लोगों को लग रहा है होगी, जिसकी वजह से लोग सेल्सियस को भी डंप कर रहे हैं, लोग अपने फंड्स भी सेल्सियस से बाहर निकाल रहे हैं। नाउ क्या ये होगा या नहीं होगा, I don't know, nobody knows to be very honest, ये किसी को पता नहीं है, बट ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है कि अभी क्या हो रहा है, उसकी वजह से ईथ का प्राइस भी यहाँ पे बहुत ज़्यादा अफेक्ट हो रहा है, उसमें भी वीकनेस आ रही है। Now this is one. Second, मैं जहां डिसएग्री करता हूँ, आई थिंक अगर आप वैसे देखो तो एस टी ईथ का प्राइस क्या है और ईथ का प्राइस क्या है, टेक्निकली डज नॉट मैटर, क्योंकि यूएसटी और लूना के केस में सिचुएशन अलग थी।
यहाँ पे सिचुएशन अलग कैसे है? यहाँ पे सिचुएशन अलग ऐसे है कि आप अगर आज एस टी ईथ खरीदते हो तो आप मर्ज होने के बाद आपको एक ईथ मिलेगा। तो अगर आपको एस टी ईथ एक हज़ार डॉलर में मिल रहा है और मर्ज होने के बाद इथीरियम का प्राइस दो हज़ार डॉलर है, तो लिटरली आपने इथीरियम के लिए एक हज़ार डॉलर दिया, बट इसकी गारंटी नहीं है, right. But this is an arbitrage जो कुछ लोग खेलने का ट्राई कर सकते हैं। मैं एक ब्लॉग पढ़ रहा था on all of this and वहाँ पे ये चीज़ मेंशन थी, मुझे काफ़ी इंटरेस्टिंग लगी कि कुछ स्मार्ट लोग ये आर्बिट्राज खेलने का ट्राई करेंगे, जो कि बहुत ही ज़्यादा रिस्की आर्बिट्राज है। ये कोई ऐसा नहीं है कि I N R U S T को ऊपर नीचे कर लिया, I N R U S D T को ऊपर नीचे कर लिया और पैसे बना लिए। ये इतना रिस्की है कि आपका पूरा फंड जीरो हो सकता है, पर कुछ लोग खेलने की कोशिश करेंगे। बट ओवरऑल मास मार्केट का response I still think can be negative. अब होगा क्या ये पता नहीं। कल इन लोगों का, सेल्सियस वालों का एक एएमए होना था, बड़ी कन्वीनियंटली एलेक्स मशीन्स की जो इनके सीईओ हैं, जो मैं बहुत अच्छे से फॉलो करता हूँ, उनके सारे एएमएस देखता हूँ, I think is a very very smart person. Conveniently कल उनकी आवाज़ चली गई, तो एक और जगह पे एएमए था, वो एएमए वो नहीं कर पाए। ये रेगुलरली एएमएस करते हैं, रेगुलरली इंटरव्यूज करते हैं, जहाँ पे जाके बात करते हैं, बट कल इतने सबके बीच में ही miss that, which is very strange मेरे हिसाब से। तो अभी तक उनकी तरफ से कोई स्टेटमेंट यहाँ पे आया नहीं है, तो बहुत सारे लोग डर गए क्या ये लूना वाला केस होगा। I don't think exactly Luna जैसी हालत होगी, but it is very dangerous for sure, right. तो ये तो कोई गारंटी नहीं है कि क्या होगा, कुछ पता नहीं है। As for my funds in Celsius, I will be safe, मैं मेरे फंड्स निकाल लूंगा, ये मैं आपको पहले ही बता रहा हूँ। क्यों मैं सेफ रहना पसंद करूंगा, मुझे इंटरेस्ट चाहिए, येस, बट because risky है, I can withdraw those funds and जब ये पूरी सिचुएशन क्लियर होती है मैं वापस सेल्सियस में डाल सकता हूँ। It is one of the app जो मैं यूज़ करता हूँ, राइट। रेगुलरली मैं पर्सनली वॉल्ट ज़्यादा यूज़ करता हूँ, but still it is fine and बहुत ज़्यादा अमाउंट मैंने रखा नहीं है, but that is what I am doing. जहाँ जहाँ तक बात है एग्जैक्टली क्या होगा फ्यूचर तो कोई नहीं बता सकता। मार्केट अगर और डंप होती है, इन्फ्लेशन का अभी नंबर जब उठा के पंद्रह जून की जो मीटिंग है उसमें और थोड़ा गड़बड़ क्रिएट किया जाता है मार्केट में या गड़बड़ होता है मार्केट में, तो हमें और बहुत सारी चीज़ें ऐसी सामने नज़र आती नज़र आएंगी। ये मैं बार बार बोल रहा हूँ, बेयर मार्केट्स में छोटी छोटी गलतियाँ भी समझ में आने लगती हैं और public होने लगती हैं और public उस पर बहुत ज़्यादा रिएक्ट करती है, तो इस चीज़ का ध्यान देना है। सो, इसलिए बोला जाता है बेयर मार्केट हो या बुल मार्केट हो, best investment strategy is an S I P. दस साल बीस साल का होराइजन पकड़ो, एस आई पी कर दो। नाउ क्रिप्टो में दस साल बीस साल जिंदा रहने वाला टेक्निकली देखा जाए तो एक ही कॉइन है जिस पे इतना भरोसा किया जा सकता है। कोई भी alt coin I don't think मैं कॉन्फिडेंस से आपको कभी बोल सकता हूँ दस साल, पाँच साल I can say सो, मैंने पहले भी बोला है, आज भी बोल सकता हूँ। दस साल इज़ वेरी टफ, राइट। तो एनीवेज अपन वो सब चीज़ों की बाद में बात करेंगे। ये मैं क्विक अपडेट आपको देना चाहता था। There will be one more update in English, तो अगर आप वो देखना चाहते हैं तो क्रिप्ट इकोनॉमी चैनल है, आ, वो चेकआउट कर सकते हैं। आ, उस पर मैंने स्टैगफ्लेशन पे एक वीडियो बनाया है, तो do check that video out. उससे आपको पूरा वर्ल्ड मार्केट्स का सिनेरियो मैंने उसमें समझाया है, वो भी आप वहाँ पे समझ जाओगे, बिकॉज यहाँ पे मैं वर्ल्ड मार्केट्स बहुत ज़्यादा कवर नहीं करता हूँ। See you guys next time, take care.